Hello everyone, welcome to our channel Everyday Life. आज की हमारी रोचक उपयोगी जानकारी इन दो मूंग के दालों के अंतर के विषय में है, तो चलिए शुरू करते हैं। ये है मूंग की दाल जो लगभग पूरे भारत में हर किराना दुकान पे उपलब्ध है, और ये है सोना या सोना मूंग दाल जो पश्चिम बंगाल से है। वैसे तो ये दोनों ही Vigna radiata वैज्ञानिक नाम वाले पौधों के दो प्रकारों से प्राप्त की गई फलियों के बीज हैं, जिनको हजारों साल पहले से भारतवर्ष में उगाया और खाया जा रहा है। ऊपरी तौर पर इनका रंग और आकार दोनों एक समान है, परंतु यदि आप ध्यान से देखें तो पाएंगे ये सोना दाल इस मूंग की दाल की तुलना में छोटी और पतली है। ये दोनों के आकार की भिन्नता है। इस सोना दाल में एक सुगंध होती है और खाते समय इसमें एक हल्की सी मिठास भी है अन्य मूंग की तुलना में। क्योंकि यह सोना दाल बंगाल से है तो इसको पकाने का तरीका भी इस मूंग से थोड़ा भिन्न है। इस सामान्य मूंग को ऐसे ही अन्य दालों की तरह उबालकर बनाया जाता है, जबकि इस सोना मूंग दाल को सूखा भून कर पकाया जाता है। इस तरह इसकी सुगंध और स्वाद और भी बढ़ जाती है। यहाँ आप देख सकते हैं, यह है भुनी हुई सोना मूंग दाल और यह है बिना भुनी सोना मूंग दाल। यहाँ आप इन दोनों के रंग का अंतर देख पा रहे होंगे। इसको अक्सर इसी तरह के भुने रूप में ही बंगाली पकवानों में उपयोग में लाया जाता है। ये सोना मूंग दाल आपको बंगाली किराना दुकानों या ऑनलाइन स्टोर पर ही मिल पाएगी। ये सोना दाल अन्य राज्यों में थोड़ी महंगी है। इन दोनों का मूल्य आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इन दोनों मूंग की दालों में पौष्टिक तत्व लगभग एक समान हैं। दोनों में ही प्रोटीन के अतिरिक्त भरपूर मात्रा में विटामिन बी, विटामिन के, लोहा, मैग्नीशियम, मैंगनीज, फास्फोरस और जिंक इत्यादि पाए जाते हैं। और हम आशा करते हैं आज की हमारी मूंग दाल और सोना मूंग दाल की यह झलक आपकी Everyday Life में ज़रूर उपयोगी रहेगी। Thanks for watching and keep enjoying our everyday life.